हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का। बड़ा ही इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों। काफ़ी beginners के जो है डाउट होते हैं कि मेरे पास 5000 फंड है, मेरे पास 1000 है, मेरे पास 10000 है, तो मुझे crypto में bitcoin में जो है कितना जो है लॉट लेना चाहिए। किसी का डाउट होता है कि मेरा अगर डेल्टा में अकाउंट है तो मैं कितने लॉट लूँ। किसी का डाउट होता है कि अगर एक्सनेस में है तो मैं कितना लॉट लूँ, कितना जो है प्रॉफिट होगा, कैसे ये सारी चीज़ें काउंट होगी। तो बेसिकली इन्हीं सारी चीज़ों की जो है जानकारी दूंगा ताकि जितने भी beginners लोग हैं जिन्होंने अपनी जर्नी जस्ट स्टार्ट की है या स्टार्ट करने जा रहे हैं उनको सब कुछ जो है आंसर मिले और उनकी हेल्प हो। तो ये दोस्तों शुरू करते हैं। चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को विजिट करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कीजिएगा। साथ में दोस्तों कोशिश कीजिएगा कि जो हमारा crypto का जो प्रीमियम ग्रुप है इसको ज्वाइन कीजिए। और इसका सिंपल सा प्रोसेस है कि या तो आप डेल्टा के थ्रू हमारे लिंक से अकाउंट ओपन करा लो या एक्सनेस के थ्रू। और अगर एक्सनेस में पहले से अकाउंट है तो उसको मैप करा सकते हो। डेल्टा अगर आपने वेब से ओपन किया है यानी कि किसी के लिंक से नहीं है तो उसको भी मैप करा सकते हो। अब आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों हम लोग यहाँ पे डेल्टा की जो है जानकारी लेते हैं। तो देखिए डेल्टा में जैसे अगर आपको सपोज कीजिए कि bitcoin में जो है trade करना है, क्योंकि सबसे पॉपुलर जो crypto है वो bitcoin होती है और उसके बाद सारी जो है अल्ट कॉइन आती है। इथेरियम bitcoin के बाद बाकी सारी जो अल्ट कॉइन है, शिबा इनु है, जैसे किसी में भी आपको trade करना है तो सेम वही जो है आपका रिस्क रिवॉर्ड फॉलो होना चाहिए। अभी अगर सपोज कीजिए कि किसी के पास 5000 फंड है, ठीक है, या 10000 फंड है, सपोज कीजिए 10000 है, तो उसको कितना जो है इसमें लॉट बाई सेल करना है। तो देखिए डेल्टा एक्सचेंज में क्या होता है ना, बाई परसेंटेज आप बाई सेल करते हो। सपोज कीजिए कि मुझे जो है यहाँ पे एक bitcoin का ऑर्डर डालना है, तो मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे देखिए क्वांटिटी के लिए ना 10, 20, 50, 75, 100% दिया हुआ है। 100% मतलब आप पूरे कैपिटल पे जितना bitcoin आएगा उतना जो है आप लॉट ले रहे हो। तो जब आप 100% करते हो तो ये दिखाता है कि आपके पास 29 BTC के लॉट आ रहे हैं, जो सबसे मिनी लॉट होते हैं। अगर आप 75 करते हो तो आपके पास 21 लॉट जो है BTC के आ रहे हैं। अगर आप 50% करोगे तो 0.014 BTC के जो है लॉट आ रहे हैं, यानी कि 14 लॉट आ रहे हैं। 25% करोगे तो 7 लॉट और 10% करोगे तो 2 BTC आपके पास आ रही है। यहाँ पे दो आ, मतलब मिनिमम BTC होगी, इससे कम जो है आप नहीं ले सकते। अब दो अगर BTC आपने ली है और अगर आप यहाँ पे 100 पॉइंट कैप्चर कर रहे हो तो आपको जो गेन मिलेगा वो अकॉर्डिंग टू 10,000। सपोज कीजिए कि आपने 10,000 रखा हुआ है तो आपका जो है 10% का गेन जितना 10,000 में होगा उस हिसाब से होगा। अभी चूँकि मेरे पास इसमें 2K का फंड है, ठीक है, राइट now इसमें 2K का फंड है, तो 2K के अकॉर्डिंग 0.002 जो है यहाँ पे आ जा रहा है, क्योंकि जो लिवरेज मैंने यहाँ यूज किया है वो 100% यूज किया, ठीक है। अभी अगर मैं इसको वन, वन फिफ्टी एक्स कर दूंगा तो मेरे यहाँ पे देखेंगे 10% में ही यहाँ पे जो है, अ, 4 जो है BTC के लॉट आ जाएंगे। यही अगर मैं लिवरेज को यहाँ पे 200 गुना कर दूंगा, 200% सेट कर दिया, तो मेरे 10% में जो है 5 BTC आ गए। तो अगर डेल्टा के थ्रू अगर आप, अ, यहाँ पे trade कर रहे हो तो मैक्स टू मैक्स आप जो लिवरेज सेट करो वो हंड्रेड एक्स का करो या फिफ्टी एक्स का करो, ठीक है। इससे ज़्यादा लिवरेज मत रखो, फिफ्टी एक्स से तो ज़्यादा रखो ही मत। और जितना कम आप मिनिमम मतलब लिवरेज रखोगे उतना जो है ज़्यादा रहेगा अच्छा, क्योंकि आपका अकाउंट लिक्विडेट होने का खतरा जो है बहुत ही कम रहेगा, ना के बराबर। और लिवरेज अगर जैसे फिफ्टी एक्स आपने किया, पचास गुना किया, तो ये जो bitcoin का जो परसेंटेज है उसको आप इस हिसाब से टेन परसेंट कर दो, तो ये सबसे सेफ क्वांटिटी हो जाती है दो हज़ार से लेके दस हज़ार के अमाउंट के लिए। जैसे अगर आपके पास दस हज़ार हो तो भी आप पॉइंट जीरो जीरो वन ही लो, और अगर आपके पास दो हज़ार है तो मजबूरी है तो फिर पॉइंट जीरो जीरो वन तो लेना पड़ेगा, उससे कम होगा नहीं। हाँ, अगर आपके पास दस हज़ार है तो आप थोड़ा सा इसको बढ़ा सकते हो, जैसे पॉइंट जीरो जीरो टू कर दो, ठीक है। इसको यहाँ पे हंड्रेड एक्स करके और यहाँ पे टेन एक्स सेट कर दो, तो इस तरीके से आपका पॉइंट जीरो टू जो है आ जाएगा। अगर आप दस हज़ार रखे हो तो आपको पॉइंट जीरो टू लेना है यहाँ पे, तो आपका जो लिवरेज है वो इससे यहाँ पे कम हो जाएगा, क्योंकि अभी अगर टू के में आ रहा है पॉइंट जीरो जीरो टू तो आपका लिवरेज भी काफ़ी कम रहेगा। ट्वेंटी फाइव एक्स के साथ जो है यहाँ पे होपफुली आपका आ जाना चाहिए। कैलकुलेशन थोड़ा कर लीजिएगा। मैं आपको लॉट बता देता हूँ बेसिकली यहाँ पे जब आप यहाँ परसेंटेज क्लिक करते हो तो लॉट आता है, तो आपको बेसिकली कोशिश ये करना है कि आप एक मिनी लॉट से काम करो bitcoin में, ठीक है, एक मिनी लॉट से। अगर आप किसी दूसरे अल्ट कॉइन में काम कर रहे हो तो डैट मीन्स कि मैं ये कंसीडर कर रहा हूँ कि आपके पास crypto की अच्छी खासी नॉलेज है, क्योंकि अगर आप अगर किसी एक बंदे को bitcoin के अलावा किसी और crypto का नाम पता है, इसका मतलब कि वो बिगनर नहीं है, वो प्रो है, तो वो उस हिसाब से अपने फंड को मैनेज करके और अपनी क्वांटिटी सेट कर सकता है। जैसे अगर आपके पास रिस्क कैपेबिलिटी है तो आप हंड्रेड एक्स भी लेके और अपने एक स्विंग को पकड़ के अच्छा प्रॉफिट तुरंत अर्न कर सकते हो, रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन करते हुए, यानी कि स्टॉप लॉस को टाइट सिस्टम में डालते हुए। लेकिन उसके लिए आपके पास प्रॉपर नॉलेज। अगर आप बिगनर हो और जैसे हमारे अपडेट पे काम कर रहे हो तो उसके लिए सिंपल सा प्रोसेस है कि लीवरेज कम रखो और क्वांटिटी भी कम रखो और स्टॉप लॉस को फॉलो प्रॉपर जो है फॉलो करो ताकि कोई दिक्कत ना आए। अब हम चलते हैं एक्सनेस वाले प्लेटफॉर्म पे कि हमें पाया एक्सनेस कितना जो है यहाँ पे लीवरेज लेना है। तो देखिए वहाँ पे सिर्फ bitcoin का जो है ऑप्शन है कि आप वहाँ bitcoin trade कर सकते हैं, सारी अल्ट कॉइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपके पास bitcoin के अलावा इथेरियम है जैसे crypto में, और इसके अलावा और सारे पेयर हैं जैसे कि गोल्ड हो गया, क्रूड हो गया, यूरो हो गया, देन आफ्टर क्या बोलते हैं कि ग्रेट ब्रिटेन पाउंड हो गया, इन सब में कर सकते हैं। सबका एक ही लॉट रखेंगे और अमाउंट आपका वन टू टेन है, यानी कि एक हज़ार से लेकर दस हज़ार। इस पूरे अमाउंट में जो भी आप बाई सेल करोगे के लिए जो लॉट होगा वो यहाँ पे पॉइंट जीरो वन ही होगा, ठीक है। तो सबसे मिनिमम लॉट है पॉइंट जीरो वन, अब इससे मिनिमम जो है कुछ नहीं हो सकता, पॉइंट जीरो वन से मिनिमम कुछ नहीं, तो सबसे मिनिमम जो लॉट है यही रखेंगे, इसी लॉट से जो है काम करेंगे। अगर आपके पास एक हज़ार है तो भी, दो हज़ार है तो भी, पाँच हज़ार है तो भी, दस हज़ार है तो।
अब अगर आपके पास दस हज़ार है तो एक लॉट आप तब ऐड करो जब आप नॉर्मल डे में काम करो, टू फ्राइडे में। अगर आपके पास दस हज़ार है, मंडे टू फ्राइडे का बाजार ट्रेंडिंग होता है। अभी देखो सैटरडे का बाजार है तो कितना चल है, ऑलरेडी बहुत अच्छी रैली दे चुकी है, तो जस्ट बाजार वहीं सोया हुआ है, एक रेंज में ही है, ठीक है। ऊपर से दो तीन सौ की प्रॉफिट बुकिंग आई है, नीचे से चार पाँच सौ रन किया था, ठीक है। हम लोगों ने एक लेवल जनरेट किया हुआ है सेवेंटी एट हंड्रेड वाला जोन, वेट कर रहे हैं कि आएगा तो हम ऊपर से इसको भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से बाई करने का मतलब है कि थोड़ा अच्छा खासा। तो हमारा जो है एक ही यहाँ पे लॉजिक है कि हमें क्वांटिटी को कंट्रोल में रखना है, ठीक है। lot size को, यानी कि चाहे वो डेल्टा के थ्रू हो चाहे एक्सनेस के थ्रू हो। डेल्टा में कैसे आपको यूज करना है मैंने बता दिया, परसेंटेज को ख्याल रखना है और लीवरेज को ख्याल रखना है और वहाँ पे देख लेना है कि कितनी क्वांटिटी आ रही है आपकी, ठीक है। तो क्वांटिटी से आप समझ जाओगे कि अगर पॉइंट जीरो वन आ रहा है, यानी कि वन लॉट आ रहा है, सो डैट्स गुड. और अगर एक्सनेस में कर रहे हो किसी भी पेयर में तो पॉइंट जीरो वन क्वान्टिटी ही लेना है। अगर टेन थाउजेंड है आपके पास तो थोड़े से नॉलेज लेने के बाद, मतलब इस प्लेटफॉर्म पे कैसे क्या होता है, कितना पॉइंट का होता है, कैसे प्रॉफिट होता है, तो पॉइंट जीरो टू ऐड कर सकते हो। अब आते हैं प्रॉफिट पे, तो जैसे डेल्टा में मैंने बताया उसी तरीके से यहाँ भी है। इसका भी प्रॉफिट ऐसे ही काउंट होता है कि अगर आपने पॉइंट जीरो वन क्वांटिटी रखी है और हंड्रेड पॉइंट का मूव अगर आपका कैप्चर होता है तो आपको सौ रुपये का गेन मिलता है, ठीक है। हंड्रेड पॉइंट का मूव कैप्चर होगा तो आपको सौ रुपये का गेन होगा। अगर आपने थाउजेंड पॉइंट कैप्चर किया बीटीसी में पॉइंट जीरो वन क्वांटिटी से तो हज़ार रुपये का प्रॉफिट होता है। और एक्सनेस में तो बहुत ही अच्छा है, एक्सनेस में आपको कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको चेक करना है ना कि आपका कितना प्रॉफिट होगा तो आप सिंपली क्या करो, यहाँ पे एक पेंडिंग ऑर्डर डालो। इस पेंडिंग ऑर्डर को जिस रेट पे आपका बाई है प्लान वहाँ पे लेके जाओ, ठीक है। देन आफ्टर टेक प्रॉफिट डालो, तो टेक प्रॉफिट लेके इसको मूव कराओ। अब जहाँ पे आप मूव कराओगे ना तो आपको दिख जाएगा कि कितना पॉइंट हो रहा है और कितना प्रॉफिट आ रहा है। यहाँ पे देखो लिख रहा है five eighty two point eight nine I N R, यानी कि अगर मैं point zero one seventy six one one four से बाई करके seventy six seven eighty zero पे मैं सेल करता हूँ तो मेरा जो प्रॉफिट हो रहा है तकरीबन छः सौ रुपये के करीब हो रहा है। तो किसी भी पेयर में जिसमें भी आप इथेरियम हुआ या bitcoin हुआ, जिसमें भी आप trade करोगे, जहाँ पे आप बाई करना चाहते हो और जहाँ पे सेल करना चाहते हो, जो आपका डिजायर टारगेट है, जो पॉइंट है, उसको आप ले जाके चेक कर सकते हो सिंपली पेंडिंग ऑर्डर डाल के कि कितना होगा, तो आपको आइडिया लग जाएगा। डेल्टा में हालांकि ये सुविधा नहीं है, लेकिन डेल्टा में आप इसी हिसाब से यहाँ के थ्रू काउंट कर सकते हो। bitcoin का सिंपल है कि सौ पॉइंट अगर मूव करेगा तो आपको सौ रुपये का गेन वहाँ पे यानी कि उस हिसाब से हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप एक्सनेस या डेल्टा में जो है अपने क्वांटिटी को मैनेज कर सकते हो, अपने प्रॉफिट को समझ सकते हो। उम्मीद करूंगा कि इस वीडियो से आपको समझने में सहायता होगी कि कैसे हम लॉट को जो है कंट्रोल करते हैं, कैसे हम क्वांटिटी यहाँ पे यूज करेंगे, कितना परसेंटेज कितने फंड में यूज करेंगे। इसके अलावा अगर कोई भी आपके पास क्वेश्चन हो तो ज़रूर मुझे कमेंट करके पूछिएगा, I will happy to answer.
और अगर आप हमारे प्रीमियम टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं सो सिंपल सा प्रोसेस है, उसको करके और ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे काफ़ी अच्छे अपडेट बढ़िया मिलते हैं, काफ़ी हेल्पफुल लोगों की। जैसे एग्जांपल के लिए आप देख सकते हो कि हमने जो है जस्ट लास्ट कॉल है जिस दिन मैं सेशन रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि हमने नाइट का जो सेल बिट दिया सेवेंटी सेवन टू हंड्रेड के करीब में, फाइव ट्वेंटी का स्टॉप लॉस था और आप यहाँ पे देख सकते हो सेवन सेवन टू हंड्रेड फिफ्टी का हाई लगा था, seven six five hundred early morning five twenty nine पे था, फिफ्टी परसेंट यहाँ पे बुक हुआ। देन आफ्टर जो है मॉर्निंग में जो है ये आते आते आठ बजे तक हज़ार पॉइंट गिर गया, तो रेस्ट का जो फिफ्टी परसेंट था यहाँ बुक हो गया और इस तरीके से काफ़ी अच्छा गेन जो है कैप्चर हो। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा कि वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो से अगर थोड़ी सी भी जानकारी मिली हो तो लाइक करके आगे बढ़िएगा। Thank you so much for watching. मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट सेशन।